इस चीज़ का इस्तेमाल करने के बाद हमारे पौधे की ग्रोथ इतनी अच्छी होगी, साथ ही उसमें इतने सारे फूल आएँगे और हमारे पौधे में जो भी प्रॉब्लम हो रही है उन सभी समस्या का समाधान हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। आइए, आप सभी का स्वागत है balconyangelgarden में। दोस्तों, ठंड तो काफ़ी बढ़ गई है और साथ ही ठंड बढ़ने के साथ साथ हमारे फूलों वाले पौधे की कुछ प्रॉब्लम भी बढ़ जाती है। जैसे कि आप देख रहे हैं, इसमें छोटे-छोटे से कीड़े भी लग जाते हैं, चींटियाँ आप देख रहे होंगे कितनी सारी हैं और फूल तो लगभग सभी पौधे में आ रहे हैं, जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ। किसी भी ऐसे पौधे में ऐसा नहीं है कि कलियाँ नहीं बनी हुई हैं। इसका कारण है कि मैं इसमें बदल बदल कर हमेशा ही फर्टिलाइज़र देती हूँ और आप सभी के साथ शेयर भी करती हूँ। तो मेरे सभी प्लांट्स में फूल खिल रहे हैं, चाहे वो गर्मी वाले हो या ठंड वाले हो। तो ये देखिए कितने सुंदर गुड़हल भी खिले हुए हैं और बहुत सारी कलियाँ भी बनी हुई हैं। ये सब जो फर्टिलाइज़र देती हूँ उसी का रिज़ल्ट है। पर दोस्तों, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसा शेयर करूँगी जो कि हमारे पौधे में प्रॉब्लम हो रही है। जैसे कि अभी वो काले वाले कीड़े लग रहे हैं, मिली बग लग रहा है, ये अभी बहुत ज़्यादा ही पौधे में ये परेशानी का कारण बने हुए हैं। तो दोस्तों, इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? ये हमारे पौधे की मिट्टी से ही ये सारे चीज़ की शुरुआत होती है। तो अगर हम इस मिट्टी में ही इसका सॉल्यूशन ढूंढें तो वो हमें इसकी मिट्टी का ही कुछ उपाय करना होगा ताकि हमारे पौधे में वो कीड़े ना लगे। लगभग जो भी पौधे मैं आपको दिखा रही हूँ अभी इस टाइम पे, ये सभी में वो कीड़े लग जाते हैं। और साथ ही जो चीज़ मैं आपको बताऊंगी उससे आपके पौधे में फूल काफ़ी अच्छी मात्रा में आएंगी। यहाँ देखिए, मैंने जो सब्जियाँ ग्रो की हैं वो काफ़ी अच्छे उनके ग्रोथ भी हो रहे हैं। तो इस टाइम पे इन सब में भी कीड़े लगने शुरू हो जाते हैं। तो आज ये सब भी समस्या का समाधान मैं लेके आई हूँ, तो वीडियो पूरी लास्ट तक देखिएगा। अगर आपके साथ भी ऐसी परेशानी हो रही है तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए ही है।
और ख़ास करके गुड़हल वाले पौधे में तो बहुत ही ज़्यादा कीड़े लग रहे हैं और गुलदाउदी में भी ऐसे कहा जाए तो अभी लगभग सभी पौधे में बहुत कीड़े लग रहे हैं। तो ये वाले चीज़ का आप यूज करेंगे तो आपकी पौधे में फूल काफ़ी अच्छी मात्रा में आएँगे। और इसे हमें कैसे यूज करना है तो दोस्तों ये देखिए मिट्टी, ये मिट्टी ही हमारे पौधे की सभी परेशानियों का हल लेके भी आती हैं और प्रॉब्लम लेके भी आती हैं। तो इस पानी को मैं मिट्टी में ही डालूँगी क्योंकि चींटियाँ यहीं से पौधे पे आती हैं और हमारे पौधे पे तरह-तरह के कीड़े लेके आती हैं, अंडे देती हैं, जिस वजह से उसमें कीड़े पनपते हैं। तो ये वाले पानी मैंने देखिए गमले की मिट्टी में डाल दिए हैं। अब ये हमारे मिट्टी में चींटियाँ नहीं जाएँगी। यहाँ पे बहुत सारी चींटियाँ भी चल रही हैं। तो ये काफ़ी असरदार है, आप इसका उपयोग ज़रूर अपने पौधे में कीजिएगा और उसके बाद रिज़ल्ट देखिएगा, आपको काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। क्योंकि मैं जो भी फर्टिलाइज़र आपके साथ शेयर करती हूँ वो मैं एक बार ट्राई करती हूँ, फिर आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। ऐसे ये सारी चीज़ें मैं काफ़ी टाइम से यूज कर रही हूँ। तो ये देखिए ये है क्या, ये एक गोली अगर आप अपने पौधे में इसका इस्तेमाल करते हैं तो आपको इतना अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो दोस्तों आपके घर में जैसे कि आप कोई भी फीवर हो या किसी भी चीज़ की दवाइयाँ लाते हैं तो आप एक बार यूज करने के बाद आप उसे साइड रख देते हैं। अगर आपकी तबीयत ठीक हो जाती है तो, तो वही आप दवाई ले लीजिए और इसको आप पानी में डाल के और अच्छी तरह से इसे घोल लीजिए। तो यहाँ देखिए जैसा कि मैं पानी में डाल रही हूँ और कोई गोली ऐसी होती है जो तुरंत नहीं घुलते हैं तो आप उसे घुलने के लिए रख दीजिए। तो मैं इसे अभी रात भर के लिए छोड़ दूँगी। तो रात भर छोड़ने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कैसा दिखता है। अभी मैं इसमें दो तीन तरह की गोलियाँ डाल रही हूँ। और दोस्तों ये आपके पौधे को नुकसान बिल्कुल भी नहीं करेगा, बल्कि ये आपके पौधे को काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा। आप एक बार ट्राई करेंगे तो आप कभी भी आप मेडिसिन फेंकेंगे नहीं। तो यहाँ इसे मैं अब रात भर के लिए छोड़ दूँगी। कुछ गोलियाँ तो गल गई और कुछ गोलियाँ अभी पूरी तरह से नहीं घुली हैं, तो इसे हमें पूरी तरह से घोलना है। जैसा कि देखिए ये कुछ गोलियाँ अभी नहीं घुली हैं। तो मैं दिखाती हूँ कि इसे रखने के बाद ये कैसा दिखता है। तो ये देखिए, आप जो ये फूल देख रहे हैं ये सभी में अभी जैसे ही ठंड बढ़ती है सभी में कीड़े लगने शुरू हो जाते हैं। तो ये सभी पौधे की जड़ में आप इसे ज़रूर डालिएगा तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और फूल भी काफ़ी अच्छे आएंगे, इसमें कीड़े एकदम नहीं लगेंगे। मेरे पौधे तो अभी बिल्कुल सुरक्षित हैं क्योंकि मैंने ये सारी चीज़ें यूज की हुई हैं। आप देख सकते हैं कहीं भी एक भी कीड़े आपको नहीं दिख रहे होंगे। मेरे किसी भी गुलदाउदी में अभी कीड़े नहीं लगे हुए हैं और ये फूल थोड़े-थोड़े से सूखने भी लगे अब क्योंकि काफ़ी दिन हो गए हैं। तो दोस्तों ये देखिए, एक दिन रखने के बाद ये कुछ इस तरह का दिख रहा है। इसमें काफ़ी अच्छे से जो गोलियां हैं वो घुल गई हैं। तो अब इसे आप पानी में मिक्स कीजिए और उसके बाद अपने सभी प्लांट्स में आप इसका यूज कीजिए। आपको जितनी ज़रूरत है आप उतना पानी में मिक्स कीजिए और सभी पौधे की जड़ में आप इसे डालिए। उसके बाद देखिएगा कि आपके पौधे का रिज़ल्ट कितना अच्छा आपको मिलेगा। तो आप अगर ये जितना मैंने लिया है तो इसमें आप कम से कम 10 लीटर पानी का यूज ज़रूर कीजिएगा। मैं अभी थोड़ा सा डाल रही हूँ क्योंकि मैं कुछ ही गमले में अभी डालने वाली हूँ, क्योंकि मैंने फर्टिलाइज़र अभी एक दिन पहले ही अपने पौधे पे यूज किया है। तो मैं अभी इसे कुछ पौधे में डालूंगी जो कि मैं इसे गुड़हल में डालने वाली हूँ। तो इस तरह से दोस्तों बनाइए, अपने पौधे में यूज कीजिए और उसके बाद इसका रिज़ल्ट देखिए। तो और बाकी आप रख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी gardening.